जिले में सितंबर माह की शुरुआत से जारी लगातार बारिश ने किसानों की फसल को पूरी तरह धो डाला। कहा, इस वर्ष किसानों को अच्छे उत्पादन की आशा थी और अब कैसी परिस्थिति किसानों पर आ गई है। जिले के हर तहसील में बारिश ने कहर बरपा दिया। चारों ओर पानी ही पानी नजर आ रहा है। नदी नाले ओवरफ्लो होने के साथ ही अनेक डैमों के जलस्तर बढ़ जाने से दरवाजे खोलने से किसानों के खेत जलमग्न हो गए। आज भी कई किसानों के खेतों में बारिश का पानी जमा हुआ नजर आ रहा है। उत्पादन तो इस वर्ष घटेगा ही, लेकिन ऐसे में अब किसानों को उत्पादन की नहीं तो सरकार से केवल मुआवजे की ही उम्मीद है।
कृषि विभाग से प्राप्त जानकारी के अनुसार अभी सर्वे का कार्य जारी है और अक्टूबर के प्रथम सप्ताह तक जिले की सभी तहसीलों से रिपोर्ट प्राप्त होने पर ही जिले में नुकसान का सही अनुमान लगाया जा सकता है। जिले में अभी तक अंदाजन करीब चौरासी हजार दो सौ उनतालीस हेक्टेयर फसलों को नुकसान पहुंचा है। ऐसा केवल अनुमान है, आगे चलकर यह आंकड़ा बढ़ भी सकता है। खरीफ सीजन 2021 की फसल बुआई किसानों ने साहूकारों और बैंकों से कर्ज लेकर की थी। सोयाबीन की फसल अब कटाई पर आ गई थी। किसानों ने दिवाली की भी तैयारी शुरू कर दी थी। किसानों को पूरी उम्मीद थी कि सोयाबीन की फसल उनके सारे कर्ज चुकता कर देगी और उनकी दिवाली भी अच्छी होने की उम्मीद किसानों को थी, परंतु नियति को शायद कुछ और ही मंजूर था। फसल कटाई से ठीक पहले लगातार और जोरदार बारिश होने से किसानों ने न केवल सोयाबीन बल्कि तुअर, कपास, सब्जी और अन्य फसलें भी बह गए। अब किसानों को अपनी बची फसलों से कम लेकिन सरकार से मदद की उम्मीद बढ़ गई है। बर्बाद फसल अब किसानों को मुआवजे के अलावा कुछ नहीं दे सकती, इसलिए जल्द से जल्द सरकार और कृषि विभाग सर्वे का काम पूरा कर रिपोर्ट भेजकर किसानों को मुआवजा देने की पीड़ित किसानों की मांग है।